राधे राधे। स्वागत है आप सभी का आपकी braj ki rasoi में। ये देखिए, ये मैंने एक बड़ी कटोरी बेसन ले लिया है और इसको मैंने कढ़ाई में चढ़ा दिया है। हम इसको तब तक भूनूँगी, पाँच मिनट इसको भून लेती हूँ, तब हम इसमें घी डालेंगे। थोड़ा ये भुन जाए तो कम घी लगता है, नहीं पहले डालते हैं तो बहुत ज़्यादा घी चाहिए, इसलिए पहले इसको भून लेती हूँ मैं पाँच मिनट के लिए, फिर इसमें घी डाल दूँगी। ये देखिए, चारों तरफ से उलट पलट के ऐसे करके इसको भून लेते हैं। इसमें सौंधी सौंधी खुशबू आने लग गई है भूनने की। बहुत ही अच्छी तरह से भूनना है इसको। ये देखिए, बसंत पंचमी के लिए बन रही है ये मिठाई, बसंत पंचमी के लिए चाहिए। ये करीब करीब भुनने गया है, आधा भुन चुका है, है ना। देखिए ये दाने से ना ये सब हट जाएंगे, इस कुछ नहीं रहता। अब ये इसकी भुनने की कि हाँ ये भुन गया, पह-, भुनने की पहचान है। ये मैं घी डाल रही हूँ इसमें, मैंने गरम नहीं किया है, ऐसे ही घी डाल दिया है मैंने इसमें। इसमें हो जाएगा, ये गरम तो है ही, इसमें भुन जाएगा। और ये जला नहीं है, ये भुना है नीचे से, थोड़ी देर रुक गई थी तो इसलिए कढ़ाई हल्की थी तो हो गई थी। अब ये अच्छे से भुन रहा है। ये देखिए घी इसमें मेल्ट हो जाएगा, अब ये अच्छे से भुनेगा। बहुत ही बढ़िया बर्फ़ी बनती है ये। बर्फ़ी नहीं, मोहनथाल बोलते हैं हमारे यहाँ इसको, और ये मोहनथाल ही बनता है। ये देखिए, है ना, घी छोड़ दिया अब इसने। और अब मैंने इसमें थोड़ा सा केसर का पानी रखा था, वो मैंने इसमें डाल दिया। केसर डाला था, भिगो के रखी थी, उसका पानी था, वो मैंने इसमें डाल दिया है। तो ऑप्शनल है, आप नहीं हो तो मत डालिए। ये रखा था मेरे पास में तो मैंने डाल दिया। और ये दो चम्मच मैंने डाला है इसमें मिल्क पाउडर। और मिल्क पाउडर भी ऑप्शनल है, आप ज़रूरी नहीं है कि डालें, तो मैंने ऐसे ही डाल दिया था, थोड़ा टेस्ट बढ़ गया था इसका। ये देखिए थोड़ा दूध का टेक्सचर आ जाता है ना उसमें। ये देखिए बस। और ये बस थोड़ा सा इसमें डाला है मैंने गुड़, क्योंकि मैं इसमें थोड़ा बूरा भी ऐड करूँगी, क्योंकि मिठास के लिए गुड़ भी हो और बूरा भी हो, तो इसे कोई सभी खा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि शुगर पेशेंट भी खा सकते हैं, सभी खा सकते हैं। बहुत अच्छी बनती है ये।
ये देखिए, ये गरम है ना, मैंने बंद कर दी है कढ़ाई, गैस बंद कर दी है, इसलिए मैंने इसमें डाल दिया। ये ड्राई फ्रूट्स दोबारा से गैस चालू की है, स्लो गैस है। उसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स काजू बादाम थे, वो मैंने डाल दिए काट के। अब ये देखिए, आपको लग रहा होगा ये बिखरा बिखरा सा है ना, तो थोड़ा सा इसमें घी और डाल दूँगी तो ये बिखरा बिखरा सा नहीं रहेगा। लेकिन ये बहुत ही दानेदार, बहुत दानेदार मोहनथाल बना था। ऐसा नहीं था कि ये बिल्कुल ही कच्चा हो या वैसा हो, बहुत अच्छे से बना था। ये मैंने चार पाँच चम्मच इसमें बूरा डाल दिया है। आप चाहें तो खाली गुड़ से भी बना सकते हैं, आप चाहें खाली बूरे से भी बना सकते हैं, लेकिन बहुत स्वादिष्ट बर्फ़ी बनती है ये। ये देखिए, और मैं इसको थाली में निकाल दूँगी। अब ये तैयार है बिल्कुल। मैंने थाली में घी लगा लिया है। आपके पास कोई भी चौको ट्रे हो, कुछ भी हो, मेरे पास थाली थी, मैंने थाली में घी लगा लिया और मैं थाली में ही इसको निकाल देती हूँ। ये देखिए, मैंने इसमें थोड़ा सा घी और डाला था, इसलिए ये ऐसा हो गया है। अब ये बहुत सॉफ्ट भी बना था और सख्त भी होता है, लेकिन सॉफ्ट भी बना था, बहुत स्वादिष्ट बना था ये मोहनथाल। ये देखिए, जमा दिया ना। अब इसको 10-15 मिनट के लिए ठंडे के होने के लिए रख देंगे। पंद्रह मिनट बाद इसमें, अभी तो मैं इसमें पहले ड्राई फ्रूट्स डाल देती हूँ, इनको ऊपर लगा देती हूँ। काजू पिस्ता बादाम थे थोड़े, दो तीन बादाम पिस्ता थे, अब इनको इस पर दबा देती हूँ। ये देखिए, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है ये, बहुत स्वादिष्ट और हेल्दी बसंत पंचमी पे भगवान जी के भोग के लिए ऐसे ही बनाई है। और ये देखिए, अब इसको हमने लगा दिया। अब ये अभी पंद्रह मिनट बाद, अभी ये जमा नहीं है अच्छे से, तो इसको काट देते हैं, इसकी शेप में काट के रख देंगे ना, तब ये फिर फिर ज़्यादा हार्ड हो जाएगा, जमेगा तो फिर कटने में परेशानी होगी। ये देखिए, ये बान काट के रख दिए पीस। ये देखिए, लग रही है ना बाज़ार से भी अच्छी मिठाई, बिल्कुल सेम बाज़ार जैसी। बाज़ार से इतनी महंगी आती है। और ये देखिए, शुद्ध चीज़ एकदम बढ़िया। राधे राधे, मिलते हैं अगली वीडियो में। खुश रहिए, मस्त रहिए।